दोस्तों, अगर आपके भी Bank Account में गवर्नमेंट की तरफ से किसी भी तरह का कोई पैसा आता है, जैसे कि पेंशन का पैसा हो या फिर किसी भी योजना का पैसा हो या scholarship का पैसा हो या फिर किसान सम्मान निधि योजना का पैसा हो, और आप उस पैसे को ऑनलाइन चेक करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट ने आपके लिए एक पोर्टल को शुरू कर रखा है। लेकिन कम नॉलेज के चलते आज भी काफी सारे लोगों को उस पोर्टल के बारे में पता नहीं है, जिस पोर्टल से आप खुद अपने पैसे को ऑनलाइन चेक कर सकते हैं सिर्फ अकाउंट नंबर डालकर, वो भी एक सरकारी पोर्टल से, जिसका लाइव लेटेस्ट प्रोसेस मैं आपको इस video में बताने वाला हूं। तो आप इस video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखें। तो इसका कंप्लीट प्रोसेस जानने के लिए आप इस video को लाइक कर दें, हो सके तो हमारे इस YouTube चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले अपने मोबाइल या पीसी में गूगल ब्राउज़र को ओपन करेंगे और यहाँ पर सर्च बार में टाइप करेंगे Pfms। इतना लिखकर जैसे आप सर्च करेंगे आपके सामने फर्स्ट में ही P F S dot government in की ऑफिशियल वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। अब आपको इसी पर ही एक क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने Pfms पोर्टल का होम पेज आ जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो। Pfms की full form public financial management system होता है। अब हम थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ से नो your payments वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपके सामने नेक्स्ट पेज इस प्रकार से ओपन होगा। अब हम यहाँ पर अपने अकाउंट की कुछ बेसिक डिटेल्स फिल करेंगे, जैसे कि सबसे पहले यहाँ पर अपनी बैंक का नेम सेलेक्ट करेंगे। आपका अकाउंट जिस भी बैंक में है उस बैंक का नेम आप यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे कि हमारा अकाउंट एसबीआई बैंक में है तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो हमने यहाँ पर सिर्फ स्टेट बैंक लिखा। तो यहाँ पर सजेशन में और भी बैंकों का नाम देखने को मिल जाएगा। जितने भी बैंकों का नाम स्टेट बैंक से शुरू होगा उन सभी बैंकों का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। आपकी जो भी बैंक है आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हम यहाँ से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सेलेक्ट कर लिए, तो आपको भी इस तरीके से ही अपनी बैंक का नेम सेलेक्ट करना है। आपकी बैंक जो भी है, बड़ौदा, पंजाब, HDFC। इसके बाद में यहाँ पर अपने अकाउंट नंबर टाइप करेंगे और फिर इंटर कंफर्म अकाउंट नंबर वाले ऑप्शन में भी सेम यही अकाउंट नंबर टाइप करेंगे ताकि ये कंफर्म हो जाए। और फिर यहाँ पर ये कैप्चा कोड जैसा लिखा हुआ है वैसा का वैसा यहाँ पर टाइप कर देंगे। और फिर यहाँ से send OTP on registered mobile number वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपके अकाउंट के साथ आपका जो वाला मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। तो आपके कौन से वाले मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर भी देखने को मिल जाएगा। तो आपके इस मोबाइल में आए हुए ओटीपी को आप यहाँ पर डालेंगे और फिर यहाँ से वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते आपके Bank Account में गवर्नमेंट की तरफ से जितना भी पैसा आया होगा, जिस जिस योजना का और वो कब आया है और कितना आया है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। जैसे कि आपके अकाउंट में किसी भी योजना का पैसा आया है तो उसका नेम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। कौन सी किस्त आपके अकाउंट में आई है यहाँ पर किस्त का नेम देखने को मिलेगा। किस एजेंसी से ये पैसा आपके अकाउंट में क्रेडिट हुआ है उसका नेम यहाँ पर मिलेगा। और साथ ही यहाँ पर आपको UTR number, credit transaction ID, और यहाँ पर अकाउंट होल्डर का नेम और इधर स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको अमाउंट देखने को मिलेगा कि आपके अकाउंट में गवर्नमेंट की तरफ से कितना पैसा क्रेडिट हुआ है, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। और ये पैसा किस डेट को क्रेडिट हुआ है, यहाँ पर आपको क्रेडिट डेट भी देखने को मिल जाएगी। और ये पैसा सक्सेसफुली आपके अकाउंट में गया या फिर नहीं, यहाँ पर आपको स्टेटस भी देखने को मिल जाएगा। और आप चाहे तो यहाँ से इस पूरे स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें आपको पूरी डिटेल्स मिल जाएगी कि कब कब आपके अकाउंट में कितना पैसा आया है और किस योजना से आया है।
हैं।
तो इस तरीके से आप पूरा स्टेटमेंट चेक कर सकते हैं। अब तक आपके अकाउंट में गवर्नमेंट से जितना भी पैसा आया होगा वो सभी पैसा आपको यहाँ पर दिखा दिया जाएगा। दोस्तों आप इस पोर्टल से वही पैसा चेक कर सकते हैं जो पैसा आपके अकाउंट में गवर्नमेंट की तरफ से डला हो, चाहे वो किसी भी योजना का पैसा हो या फिर कोई पेंशन हो या फिर scholarship हो, कोई भी पैसा हो जो गवर्नमेंट के थ्रू आपके अकाउंट में आता है, उसे आप यहाँ से आसानी से चेक कर सकते हैं। बस इसके लिए गवर्नमेंट ने एक शर्त निर्धारित कर रखी है कि आप इस पोर्टल से अपने बैंक में आए हुए पैसे को तभी चेक कर सकते हैं जब आपका बैंक खाता आधार कार्ड से और साथ ही NPCI सर्वर से भी लिंक होना चाहिए। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि साला ये NPCI सर्वर क्या होता है। तो आपको पता ही होगा जब गवर्नमेंट हमारे अकाउंट में किसी भी तरह का पैसा ट्रांसफ़र करता है तो वो डायरेक्ट डीबीटी के तहत ट्रांसफ़र किया जाता है, डायरेक्ट बेनिफिट के तहत। और वो पैसा अपने अकाउंट में तभी आ पाता है जब हमारा Bank Account आधार कार्ड के साथ साथ NPCI सर्वर से भी लिंक हो, नहीं तो फिर गवर्नमेंट हमारे अकाउंट में पैसा दूसरे मेथड से डालती है अकाउंट नंबर के थ्रू। और जो पैसा अकाउंट नंबर के थ्रू हमारे खाते में आता है उस पैसे को हम इस सरकारी पोर्टल से चेक नहीं कर सकते। आप इस पोर्टल से तो सिर्फ वही पैसा चेक कर सकते हैं जो पैसा डायरेक्ट बेनिफिट के तहत आपके अकाउंट में आता है।
हैं।
तो दोस्तों सरकारी योजना का पैसा डायरेक्ट हमारे अकाउंट में पाने के लिए आपको अपने अकाउंट के साथ NPCI सर्वर को भी लिंक करवाना है। तो आप NPCI सर्वर से अपने अकाउंट को कैसे लिंक करेंगे और आपका अकाउंट NPCI सर्वर से लिंक है या फिर नहीं, आप हमारा ये वाला video देखें। इस video का लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिल जाएगा। इस video में हमने आपको कंप्लीट प्रोसेस बताया है कि आप अपने अकाउंट को NPCI सर्वर से लिंक कैसे करेंगे।
तो I hope आज की video आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर video पसंद आए तो इस video को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस video को शेयर करें और आपके दिमाग में फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो नीचे comment बॉक्स है, आप हमसे comment करके पूछ सकते हो। और आप हमारे इस YouTube चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बगल में लगे इस घंटे को दबाकर ऑल पे सेलेक्ट कर ले ताकि आपको आगे भी ऐसे यूजफुल video की नोटिफिकेशन मिल सके। जब तक ले गुड बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।